Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड केक। एक्चुअली आज मेरी बेटी का बर्थडे है और मेरी तबीयत भी थोड़ी ख़राब है, लेकिन हम मदर्स को अपने बच्चों के लिए कुछ एफ़र्ट्स करने में जितनी खुशी मिलती है वो खुशी कहीं भी नहीं मिलती है। तो हालाँकि उसने मुझे मना किया है मैं कुछ ना करूँ, लेकिन मैं भी कहाँ मानने वाली हूँ। तो ये तैयारी हो रही है रात की सरप्राइज़ पार्टी की। अभी इलेवन थर्टी हो चुके हैं, अभी वो सो चुकी है और मैं आई हूँ किचन में। तो फ्रिज में ब्रेड की पैकेट रखी थी, तो मैंने यहाँ पर ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं। मैंने यहाँ पर बारह ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। तो सबसे पहले हमें जो ब्रेड स्लाइसेस के जो साइड वाला पार्ट होता है, ब्राउन वाला, उसे अलग कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सारे ब्रेड स्लाइसेस से जो ब्राउन वाला पार्ट है उसे निकाल लिया है। इन्हें हम बाद में ब्रेड क्रम्स वगैरह बनाने में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने यहाँ पर दो ओरियो बिस्किट के पैकेट लिए हैं और इसका जो बीच वाला क्रीम वाला लेयर है उसे हम अलग कर लेंगे। और बिस्किट्स को मैं मिक्सी के जार में डालती जा रही हूँ। तो इनका हमें एक मतलब फ़ाइन पाउडर बना लेना है। उसके बाद में इसमें हमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये जो ओरियो बिस्किट के आ, बिस्किट से हमने पाउडर बनाया था, उसमें मैंने दूध ऐड करके इसका एकदम गाढ़ा सा घोल तैयार कर लिया है। उधर जो हमारा आ, बिस्किट से क्रीम वाला पार्ट हमने निकाला था, उसमें हमें ऐड करना है दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। और मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद में इसमें भी हमें थोड़ा सा दूध ऐड करके और इसका भी एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेना है। इसे हमें थोड़ा अच्छे से फेंटना पड़ेगा। तो मैं केक तो बना ही रही थी, मैंने सोचा इसका वीडियो शूट कर लेती हूँ ताकि आप लोगों को भी कभी कम समय में, बहुत ही जब आपके पास में कम टाइम हो और इस तरह की कोई सिचुएशन आ जाए तो आप भी इस केक को ट्राई कर सकते हैं। और इधर मैंने एक शुगर सिरप तैयार किया है।
अब हमें कोई भी एक प्लेट या ट्रे जिसमें हमें cake बनाना है। और इस cake की ख़ास बात यह है कि इसे हमने Fireless मतलब गैस पर, गैस को बिना जलाए बनाया है। तो इस तरह से प्लेट पर मैंने थोड़ा सा जो घोल बनाया था उससे लगा लिया है और ब्रेड के स्लाइसेस को उस तरीके से हमें सेट करना है जिस भी शेप का हमें cake बनाना है। तो मैंने चार स्लाइसेस लेकर इस तरीके से प्लेट में रख लिए हैं और इन पर हम सबसे पहले शुगर सिरप अप्लाई करेंगे। उसके बाद में थोड़ा सा जो हमने ब्राउन वाला घोल बनाकर तैयार किया है उसे भी इस पर थोड़ा थोड़ा अप्लाई करते जाएंगे ताकि जो ब्रेड स्लाइसेस हैं अच्छे से आपस में चिपक जाएं। उसके बाद में हमें जो बाकी का बचा घोल है, सारे जो ब्रेड स्लाइसेस हैं उनको घोल डालकर और एकदम कवर अप कर लेना है। इसके लिए आप किसी स्पैचुला की हेल्प से भी इसे अच्छे से फैला सकते हैं सारे ब्रेड स्लाइसेस पर। तो देखिए मैंने अच्छे से इनको ब्रेड स्लाइसेस को एकदम कवर अप कर लिया है ब्राउन वाले बिस्किट के घोल से। अब जो हमने क्रीम का घोल बनाकर तैयार किया था, तो मेरे पास में समय कम है इसलिए मैं इसे इस तरीके से डेकोरेट कर रही हूँ। आप इसे कोई कॉर्न में भी डालकर इसे अच्छे से इस पर डेकोरेट कर सकते हैं cake को। मैं इसे स्पून से इस तरीके से, ताकि ये देखने में थोड़ा अच्छा लगे, इस तरीके से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। तो मैंने इस तरीके से इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है। मैंने थोड़ा सा कैडबरीज चॉकलेट घर में रखा था वो ले लिया है और इसे थोड़ा सा ग्रेटनर से ग्रेट करके हम इसमें डाल लेंगे। और कुछ ही जेम्स के ले लिए हैं मैंने पीसेस, इनको भी इस तरीके से आप किसी भी तरीके से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग इसे किसी भी तरीके से किसी भी शेप में डेकोरेट कर सकते हैं।
तो मैंने जो सामान घर में अवेलेबल था उसी से इस केक को डेकोरेट कर लिया है। तो आपको आज की ये केक बनाने का तरीका कैसा लगा है कमेंट के थ्रू मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। और कम हो तो इस तरह से आप केक बना सकते हैं। And thanks for watching.